Hey guys, welcome back to the Optin Influencers. आज हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में जो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकती है आने वाले दिनों के अंदर। चार पाँच दिन के अंदर प्रॉफिट की बात कर रहा हूँ मैं। सबसे पहले तो आप sui का नेट मेन नेट आने वाला है। अच्छा, आगे बढ़ूँ उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, Telegram, Twitter, यूट्यूब तीनों जगह फॉलो कर लो, सब्सक्राइब कर लो, रिग्रेट नहीं करोगे। अच्छी चीज़ें, अच्छे चार्ट्स, अच्छे कॉल्स वहाँ पर शेयर होते हैं आप लोगों के साथ। जो भी चीज़ें होती हैं वो अप टू डेट रहती है। तो अभी हम बात करते हैं sui के। sui का मेन नेट जो है वो तीन मई को लॉन्च होने वाला है, यानी कि कल अगर हम बात करें। लेकिन अगर आप यूटीसी टाइम देखोगे तो शायद कल या फिर परसों तक ये लॉन्च होगा, इसकी जो ब्लॉकचेन है। तो मेन नेट जब लॉन्च होगा तो फिर लिस्टिंग भी स्टार्ट हो जाएगी, लिस्टिंग कॉइन की हो जाएगी हर जगह एक साथ, यानी बाइनेंस, बायबिट, कुकॉइन, हर जगह ये एक साथ ट्रेड करना स्टार्ट हो जाएगा। और जब ये ट्रेड करना स्टार्ट होगा तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आप देखोगे इसमें एक बहुत बड़ा बम्प आएगा। जो लोग आईसीओ में ले चुके हैं इसे, उनका बता देता हूँ उनका क्या स्टैट्स है। आईसीओ का जो करेंटली सेल चल रहा है वो 94 मिलियन sui टोकन्स बेचे जा रहे हैं पॉइंट ज़ीरो थ्री डॉलर के प्राइस पर। पॉइंट ज़ीरो थ्री है, इसको मैं एक्सपेक्ट करूँगा यहाँ से एटलीस्ट फाइव एक्स तो ईजिली करेगा लिस्टिंग के टाइम, और उसके बाद भी ये एक डॉलर दो डॉलर जा सकता है इन फ्यूचर, क्योंकि sui के पीछे जो हाथ हैं वो बहुत बड़े हाथ लगे हुए हैं। पहले तो इसके पीछे डायम के जो डेवलपर्स हैं वो लोग हैं जो यहाँ पर फेसबुक के मेटा में काम कर रहे थे। और कुछ और भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, sui और एप्टॉस साथ ही साथ मिलकर चलते हैं। तो मेन नेट लॉन्च के बाद मुझे लगता है कि ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो सकता है sui का जो अगर आप लेते हो तो। देखो आईसीओ जो है इसका वो बाइनेंस पे चल रहा है। अगर आप बाइनेंस पे जाकर देखोगे तो बाइनेंस पे लॉन्च पैड पे चल रहा है। आपको पता होगा लॉन्च पैड पे बीएनबी होल्ड करना होता है और उसके बदले आपको कुछ टोकन मिल जाते हैं। तो लॉन्च पैड में जितना ज़्यादा आप बी एन बी होल्ड करोगे उतना स्क्रीनशॉट के हिसाब से आपको sui token मिल जाते हैं। अगर आपको मिल गए तो अच्छी बात है। वैसे मैंने पार्टिसिपेट अभी नहीं किया इसमें, ठीक, आप लोग ध्यान से कर लेना अगर आपके पास बीएनबी पड़े हैं बाइनेंस में, ठीक, केवाईसी वगैरह होना ज़रूरी है। अब बात कर लेते हैं कुछ टोकन्स के बारे में। उससे पहले बिटकॉइन को देख लेते हैं। बिटकॉइन क्या कर रहा है। एटलीस्ट बिटकॉइन के फोर आवर में हम जाएंगे और फोर आवर में देखने की कोशिश करेंगे व्हाट इज़ इट डूइंग. तो देखो सिंपल सी चीज़ है कि फोर आवर में बिटकॉइन क्या बना रहा है, मैं दो तरह की चीज़ें बना रहा है। पहला तो ये रिटेस्ट मार सकता है अट्ठाईस सात सौ, अट्ठाईस छः सौ को, और अगर उसको ये रिटेस्ट मारता है तो उसको रिटेस्ट मारने के बाद ये गिर सकता है नीचे की ओर, मतलब इस तरह से रैली करके इस तरह से नीचे गिर सकता है सत्ताईस सात सौ। मेरे हिसाब से टारगेट पहला आपको जो रखना चाहिए वो सत्ताईस तीन सौ का मिनिमम रखना चाहिए, सत्ताईस तीन सौ सत्ताईस एक सौ का। और अगर आप शॉर्ट में हो तो अपना एसएल जो है वो यहाँ कहीं लगा लो। मुझे लगता है एक छोटा सा पंप यहाँ पे आ सकता है, और वो पंप आ सकता है थोड़ा बहुत लोगों को और अच्छी एंट्री दिलाने के लिए, ठीक है, शॉर्ट की। अगर हम बात करें मार्केट के ऊपर जाने की तो मार्केट ऊपर ही जा रहा है, ये कोई डराने वाला डंप नहीं है जो आया है। एक्चुअल में ये हम सिर्फ और सिर्फ मंथली में बॉट हम अपने ब्रेकआउट को कंफर्म कर रहे हैं जहाँ से हम निकले बाहर। दिखाता हूँ मैं आपको, अगर मैं आपको दिखाऊं तो इस जगह पर हमारा आना ज़रूरी है। हम इतना अच्छा ब्रेकआउट देकर ऊपर आए हैं तो हमारा नीचा गिरना ज़रूरी है, इसलिए हम वो राह पकड़ रहे हैं, वो रास्ता पकड़ रहे हैं। बाकी अगर ऑल्ट कॉइन के मार्केट कैप की बात करें तो वो मेरे ख्याल से एक अच्छे सपोर्ट पे है, यहाँ से ऑल्ट कॉइन्स अच्छा बाउंस दे सकते हैं या फिर बीस, दस, बीस परसेंट और गिर सकते हैं, ठीक है। तो इन सब केसेस में आपको बच के रहना है, ठीक। तो ये एक पहली चीज़ हो गई। बाकी हम बात कर लेते हैं कुछ टोकन्स की। टोकन्स की बात कर टोकन्स की बात आज नहीं करेंगे, मैं आपको कुछ टोकन्स बता देता हूँ। पहले तो ये ब्लर नाम का एक टोकन है जिसका सपोर्ट तो टूट गया है फ़िलहाल के लिए, लेकिन आप क्या कर सकते हो, आप लुकआउट कर सकते हो कि ये अगर दोबारा रिक्लेम करे अराउंड 65 या फिर 70 के ऊपर, तो आप इसमें टारगेट 85 90 सेंट्स तक का रख सकते हो, ठीक। एक तो ये ब्लर हो गया। दूसरा आपका डस्क है जो अच्छे खासे रेंज में ही इसने कुछ भी नहीं डिफरेंट किया, वही आपका सी एफ एक्स भी वही कर रहा है, उसी रेंज के अंदर बना हुआ है, ठीक है। जो रेंज आपकी है, लेट्स सी, इधर आप देख सकते हो कि ये रेंज आपकी जो बनी हुई है, ठीक है। तो ये रेंज बनी हुई है, अभी निचले हिस्से पे इसके ऊपर भी जा सकता है, ठीक, इसमें आराम से। अब हम बात कर लेते हैं कुछ टोकन्स की। पहले तो कल मैंने आपको एक टोकन बताया था जे पेगर्स नाम से, वो 3.5 चल रहा है ऑलमोस्ट लोग। ये तो रिस्की टोकन था ना मेरा, मैंने आपको बताया लो स्मॉल कैप है। इसके टेन एक्स फाइव एक्स होने के चांसेस ईजिली हैं मुझे जहाँ तक लगता है। क्यों? क्योंकि ये पेपे से कनेक्टेड है, पेपे के बाद मुझे लगता है इसमें लिक्विडिटी अच्छी खासी है और ये पंप भी कर सकता है, इथेरियम पे बना हुआ है, ठीक है, मीम कॉइन है, टोकन है। और आप लोग को क्या लगता है आप लोग नीचे बताना, आपने बाय किया कि नहीं। तो फिलहाल मैं तो इसको पिक कर रहा हूँ ताकि मेरा बैग बड़ा हो, बट ये एक बात याद रखना, रिस्क अपने हिसाब से रखना, ठीक है, क्योंकि ये एक मीम कॉइन है तो ये डंप भी कर सकता है, ज़्यादा ज़्यादा डंप करेगा, बहुत बड़ा बड़ा डंप करेगा। लेकिन मैं यहाँ पर अपसाइड जो है बहुत ज़्यादा देख रहा हूँ, एटलीस्ट ट्वेंटी डॉलर twenty five dollar तक तो ये जा सकता है ये टोकन आराम से, अगर मीम सीज़न आता है। यहाँ पर आप देख सकते हो इसके होल्डर तेईस सौ ही हैं और जो बाइंग है वो सेलिंग यहाँ पर दिख रही है। डेक्स ट्रांसफर्स कितना चल रहा है, बाइंग चल रही है, ऑलमोस्ट लिक्विडिटी अच्छी खासी देख रहे हो, एक एक मिनट पहले लोग बाय सेल कर रहे हैं, तो मतलब हाँ टोकन की जो अवेयरनेस है वो बढ़ रही है, ठीक है, ये चीज़ आप जान सकते हो। और लिंक की बात कर ले तो लिंक ने एक सपोर्ट बढ़िया वाला तोड़ दिया है, उसको रीटेस्ट मार के दोबारा से गिरने के मूड में लग रहा है। अगर ये गिरता है तो 6.7 तो डेफिनेटली आ ही जाएगा, 6.3, 6.2 एक और लेवल है जो मैं देख रहा हूँ, ठीक है। तो पहला तो मैं यही सोचूंगा कि इसके ऊपर ये रिक्लेम कर ले, रिक्लेम करना यानी 7 के ऊपर अगर रिक्लेम कर लेता है तो 7.2 तक की हमें यहाँ पर टारगेट मिल सकता है। फिलहाल लिंक जो है अगर हम ब्रॉडर फ्रेम में देखें तो कुछ भी ऐसा नहीं है जो हमको डरा दे। हमने यहाँ पर 8.6 पे एंट्री किए थे, एग्जिट किया था, आपको अच्छे से याद होगा, ट्विटर पे आप लोगों को बताया था जो लोग मेरे साथ थे। तो अभी हम दोबारा नीचे आ गए हैं आप अपने लिंक के बैग को फुल्ली भर सकते हो, कोई भी यहाँ पर खतरे की बात नहीं है। एट मैक्स ये 5.2 जाएगा और मिनिमम टू मिनिमम 6.3, ठीक है। तो इन दोनों ही केसेस में आपको ज़्यादा डंप नहीं दिख रहा है लिंक में, ठीक है। ये 10%, ये 20% बस मिनिमम। तो आपको 10-20% का मायने नहीं रखना चाहिए अगर आप लॉन्ग टर्म होल्डर हो, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो। तो that is all from my side. I hope आपको अच्छी लगी वीडियो। वीडियो लगी तो thank you so much for watching this video. Like करना, सब्सक्राइब करना एंड Telegram Twitter पे ज्वाइन करना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.